वडंक पकासी, हर हर महादेव, कासी तमिल संगमम, कि आज की समापन कारिकरम में मुख्य तिति की रूप में पस्तित, केंद्रिय ग्रह और सहकारता मंत्री, आधनिय स्री अमित साजी, इस संपूर्ण कारिकरम के सियोजग, केंद्रिय सिक्सा और कौसल विकास यंग उद्दमताब, मंत्राले के मंत्री, मानिय सी धर्मेंदर प्रधान जी, केंद्रिय संस्कृति, प्रेटन और पुरोत्तर छेत्र विकास मंत्राले के मंत्री, मानिय सी जी किसन डेड़ी जी, यम सुचना यम प्रसारण मंत्राले के राज्य मंत्री, मानिय सी एल मुर्गन जी, बारतिय भासा समिति के अध्यक्स सम्माने सी चामो कृष्ण सास्त्री जी, बारतिय जन्ता पार्टी तमिल नाडु के अध्यक्स से के अन्ना मलाई जी, कासी हिंदो विश्वविद्याले के कुलपती प्रोफेसर सुधीर कुमार चैन जी, आयाईटी चेनाई के डारेक्टर प्रोफेसर वी काम कोटी जी, सास्त्र विश्वविद्याले के डॉक्टर एस बैद्य सुब्रमनियम जी, काशी तमिल संगवं के समापन कारिक्रम में उपस्तित तमिल नाडू और काशी के सभी उपस्तित महानुभाव बाबा विश्वनात की स्पावन धर्टी पर उनुगलाई काशील वरा वेरी की रोम बाबा विश्वनात की स्पावन धर्टी पर मैं उत्तर प्रदेश सासन की ओर से और उत्तर प्रदेश की जनता की ओर से देश के यसोशी ग्रह और सहकारता मंत्री मान्य से अमित साहजी का हिर्दे से स्वागत करता हूँ इस उसर पर तमिल नाडु के मान्य राज्यपाल से आरेन रवी जी का भी मैं उनके साथ यहां पर पधारे तमिल नाडु से आई वहे आप सभी माहनुभाओं का केंद्रिय मंत्री मान्य सी धर्मेंदर प्रदान जी का मान्य सी जी किसन रेड़ी जी का मान्य सी एल मुरुगोन जी का और अन्य सभी अतितियों का हिरदय से स्वागत करता हूँ हम सब जानते हैं क्यादनिय प्रदान मंत्री जी की पेना से पवित्र तमिल कार्तिक माज 17 नौवंबर 2022 से कासी तमिल संगम का सुभारंब आधनिय प्रदान मंत्री जी के करकमलों से कासी की इस पवित्र भूमी पर हुआ था विगत एक महा के अंदर कासी में तमिल लाडु के अलग-अलग गुरुप से जुड़े वे बारह ऐसे समों ने आकर के न केवल दुनिया की दो प्राचीन तम सभ्यता और संस्कृति के साथ एक भारत स्रेश्ट भारत की आदने प्रधान मंत्री जी की सकड़पलना को मूर्थ रूप देते भे देखा है बलकि कासी के साथ ही प्रियागराज और अयोध्या जाकर के उत्तर प्रदेश और तमिल नाडू के बीज की उन प्राचीन समन्ताओं को सक भी अनुभव किया है और इसका संदेश न केवल उत्तर प्रदेश के अंदर बहुत सकारात्मक रूप से राह है बलकि टमिल नाडू से आएवे अतितियों ने भी बहुत नस्दीक से इसको अनुभव भी किया है और मुझे जिस दिन टमिल नाडू से आयवा पहला समू प्रियागराज में गया था उस दिन प्रियागराज मैं भी मुझे भी जाने का उसर प्राप्त हुआ था जिस दिन समो अयोध्या गया था मुझे उस दिन अयोध्या भी जाने का उसर प्राप्त हुआ था और मैंने देखा था कि बहुत सारे लोग ऐसे थे जिनको पहली बार उत्तर प्रदेश में, कासी में, प्रियागराज में या आयोध्या में आने का उसर फ्राप्त हुआ था और उन्हें लगा कि वास्तों में देश की दो प्राचीन परंप्राएं एक साथ मिल करके आधने प्रदान मंत्री जी के उस संकल्प को जो एक भारत स्रेश्ट भारत है उसे साकार कर रहे हैं इसके लिए हम सब आधने प्रधान मंतिरी जी के पर्ती हिर्दे से आभार अब्यक्त करते हैं और केंद्रिय सिकसा मंत्राले को इस बात के लिए हिर्दे से धन्यवाद देते हैं कि एक महिने से धिक ये परंपनाए ये कारेक्रम बहुत कुछ कह रहा है खास तोर पर जम हम कासी की बात करते हैं तो कासी भारत की आध्यात्मिक और सांस्कृतिक राजदानी के साथ कला संस्कृती का एक अध्युत केंद्रबिंदु रहा है उत्तर प्रदेश भारत की आध्यात्मिक और सांस्कृतिक विरासत का प्रतिनित्व करता है तो तमिल नाडु में इन सभी समानताओं को लेकर के कला संस्कृति ज्यान की उस प्राचीनतम परंपराओं का नित्रुत्व करता है इन दोनों परंपराओं का कासी तमिल संगमं के मात्यम से अद्बुत संजोग एक नए संगम का निर्मान करती है जो एक भारत स्रेश्ट भारत की परिकलपना को साकार करता है और आदनिय प्रधान मंत्री जी की पेड़ा से केंद्रिय सिक्सा मंत्राले ने संस्कृति मंत्राले ने इसे साकार किया है यह सचमुच अद्बुत है अबिस्मर्णिय है और अविनंदनिय है उत्तर प्रदेश और तमिलाडु में एक और समन्ता देखने को मिलती है और वह समानता है आदनिय प्रधान मंत्री जी के आत्म निर्भर भारत की परिकल्पना को साकार करने के लिए परंप्रागत उद्यम को MSME में सूक्सम लगू मद्यम उद्यम के सबसे बड़े भारत के दो बड़े केंद्र है जिसमें एक उत्तर ब्रदेश है और दूसर तमिल लाडु है इन दोनों के बीज के समानता आदनिय प्रधान मंत्री जी की आत्म निर्भर भारत की परिकल्पना को साकार करने में भी ये मदद कर रही है यहां पर लगावा एक्जिवीशन इसका उधारन है और कासी उसका केंद्र बिंदू है कासी में बहुत सारे ऐसे प्रॉडक्ट हैं जिनको पिछले आठ वर्स के अंदर यहां के आर्टीजन्स को मनिता मिली उन्हें GI टेग मिला और बैस्विक मन्च पर उन्हें एक नई पैचान मिली है यहां जो संजोग है ताचीन काल से ही कासी भगवान बिश्वनात के पावन ज्योतिर लिंग के करण भगवान बिश्वनात के इस पावन धाम के करण जहां जगविख्याद रहा है तमिल नाडु में भगवान स्री राम के दरा स्थापित रामेश्वरम का पवित्र जोतिर लिंग इन दोनों पवित्र जोतिर लिंगों के समन्वे के साथ साथ आध्यात्मिक और सनस्कृतिक विरासत और इस देश में भारत को आत्म निर्वर भारत बनाने के लिए अपनी प् माहान मंत्री जी की पेणा के दो महत्वपूर केंद्रों का इस संगम भी भिगत एक महा से बहुत कुछ पेणा दिया है हमें विश्वास है कि जो सुरुवार पवित्र कार्तिक मास में कासी तमिल संगमन के मात्यम से प्रारंबु ही है यह परमप्राएं निरंतर आगे बढ़ सुप्रमने भारती जी ने इसी कासी कासी की धर्ति पर जो ग्यान और साहित के की संप्रित परमप्रा दी है उत्तरप्रदेश सरकार भारत सरकार के साथ मिल करके उनके इस पवित्र परमप्राक और उनके समारक को भब्य सुरूप देने में अपना भरपूर योगदान आज के इस कारिक्रम में आधनिय गरहे मंत्री जी का, तमिल लाडू के मानने राज्यपाल जी का, अपने केंद्रिय मंत्रियों का, और तमिल लाडू से आए हुए सभी सम्मानित अत्रिकियों का एक बार फिर से उत्तर प्रदेश आगमन पर हिरदे से स्वागत करता हो, और मुझे पुरा विश्वास है कि आप अपने इस यात्रा की मदूरिस मिर्तियों को, तमिल लाडू के हर घर तक, हर गाउं तक पहुचा करके, इस परंपरा को अनवरत आगे वढ़ने के लिए, तमिल लाडू के अलग-अलग छेत्र से जुड़ेवे अन्यमान भावों को भ इसी उत्तर भारत और उत्तर प्रदेश आने के लिए प्रेडित करेंगे, आप सब की इस पवित्र यात्रा के लिए मेरी मंगल में सुबकामनाएं हैं, आप सब को मैं इस बात के लिए अपनी सुबकामनाएं देता हूं, धन्यबाद, जैहिन, हर हर महादेव